सार्थी ड्राइवर परिवार के साथ गुपाल फाउंडिशन परिवार ड्राइवर दुन्या के साथ में नागपुर से मद्यप्रदेश के सेमा तक सफर किया और सभी प्रकार के सार्थी भायों के साथ समवात कर समस्या उपर प्रकाश डाला अनेक प्रकार के समस्या उज्जा खरुवे हैं साथी गोपाल परिवार हर प्रकार की समस्या का संभव मदद करनी का प्रयास करी की ऐसा आश्वासन संकटन अदिश्य प्रलात अगरवाल ने दी साथी सभी प्रकार के संगटन के साथियों से अपिल की गई कि समस्या हो गोपल परिवार फाउंडेशन को अउगत करने के लिए इस दोरां प्रमुकृप से भाई चारार राजमार्ग परिवन सेवा के नरिन रमिश्रा शिवाजी वाहन सरक्स संचालक असोशेशन के दिनिश अगरवाल सचिन पांडी ने सड़क मार्ग पर साथी ड्राइवर साथियों से मुलाका की गोपाल परिवार फांडेशन के संस्दापक अधिश प्रलात अगरवाल ने अपने साथ साल की अनुपव बताती वे पत्र में लिखा कि आम अदमी से बड़े व्यापारियों तक नए कारूं में बदलाव चुकिया है वगल थे तता सरका ने सुझाओ समिती के स्ताप ना क निचाइए ऐसा पिये वो को पत्र लिखा है अपने डावर भाईयों को मैं बताना चाहता हूं कि आपके सड़क सुरक्षा के लिए आपकी जानमाल की सुरक्षा के लिए गोपाल फाउंडेशन परिवार जिस तरह से काम करने जा रही है उसमें आप लोग सावागता निभाएं हमने आपसे वदा कर रहा हूं कि जिस तरह से सरकार ने लिखित में कानून दिया है पालिया मेंट के अंदर से हम उसी तरह से सरकार से निवेधन करते हैं कि हमें लिखित में चाहिए हम 26 जनवरी के बाद हम इसको चक्का जाम अंदोलन करनी के त्यारी करेंगे अगर सरकार हमें लिखित ने चीज को नहीं दिया तो हम लिखित में चाहते हैं सरकार के साथ में काम करना चाहते हैं सरकार के निड़ने को मानते हैं कठोर कदम सड़क हास्य के लिए उठाने आती आवस्याख है लेकिन इसमें सभी पहलों को देखते हुए सरकार इसमें निड़ने करना चाहिए जैसा कि हम सार्ती भाईयों के लिए सबसे बड़ी समस्या है आज भैमुक्त सफर भैमुक्त सफर इनको चाहिए इनको चेक पोष्ट में किसी तासे परिशानी न हो और हमें सरकार सीव करते हैं किसी की गाड़ी को एक बार चेकिंग किया जाए बार बार उसको रास्ते में हरस्मेंट ना किया जाए जब तक परिवान माफिया खतम नहीं होगा जब तक सड़क हास्यों को हम नहीं रोक सकते सड़क हास्यों को रोकने के लिए हमारे पास एक ही रास्ता है परिवान माफिया को रोकना पड़ेगा रोड भाय मुक्त करना पड़ेगा इस विस्तर में हमारे साथ सभी परदेश के डावर भाई है और हम लोग सभी डावर भाईयों का एक लंबा चोड़ा गुरूप बनाना चाहते हैं, कि आपको हर सुख दुख में हम आपके साथ खड़े रहेंगे, आप हमारे साथ रहेंगे, अपनी बात को सेर हमसे करिए, हम आपकी बात को सेर करेंगे, आपको राष्ट के इत्मे काम कर श्कमाइन काम करना है, आप निश्ठनल हाइवे के हीरो हो, हीरो नकेड हो, जिस तरा से फोजी भाई हमारे रिकॉड़िंग बौर्डर में राते हैं, उस तरा से आप हमारे सबस्स रख के सकदेव सिंग जवरपूर MP, रोड ले उते बहुत परिशान यह जगा जगा आटियों परिशान का रहे हैं, खास कारके MP बहुत जगा जगा आटियों ख़रे, जाने में भी इंट्री देओ, आने में भी इंट्री देओ, सब परांतों की गारियों को बहुत परिशान किया जा आपकी परसानी क्या है भीया जूल जी नमस्कार जी सड़क पे जो है पुलिस वाले भी प्रेशान करते हैं नाजाइज ठगी करते हैं और कभी क्या नाम है वो रोड टेक्स के रूप में लेते हैं पैसे और नहीं मालूम के ये हाइवे की है और पतना किस-किस तरीके से प्रे जाता है और जवरजस्ती पैसे भी लिए जाते हैं जहां बॉर्डर का जो मसला है वहां पे लंबी चोड़ी भीर लग जाती है कांटे सही से काम नहीं करते हैं और अगर कुछ कहते हैं तो मरने को दोड़ते हैं और जगे-जगे प्लिस वाले ट्रेफिक प्लिस वाले नादरी सेनिक है ये देश की हर जरूट को पूरा करते हैं यहां से वहां समान पहुचाते हैं तो इसलिए ड्राइवर भाईयों की समस्या का हल किया जाए और जो यह कानून लागू किया जा रहा ये भी लागू नहीं होना चाहिए अगर ड्राइवर भाई रुके गा तो मैं नहीं आएड़ मेरा यहा हर सो किलो मीटर पेड़ी होना चाहिए आप हंग रहा है 80 एर रही और 61 साथ 61 साथ से टांसपोर्ट का बिजनेस करता हुआ उसमें बहुत सारे उतार चड़ाव देखें मेरा अनुबा डैवर भाईयों के लिए सरकार के लिए सरकार के ओफिसरों के बारे मेरे मेरा जो नोलेज है उसके हिसाब से में सरकार तक और आप मेरे साथी लोगों तक अच्छे ओफिसरों तक मेसेज अपना पहुँशना मतलब है तो जो यह अभी कानून बना सरकार हमेशा ऐसा मानता हूं कि पबलिक के फाइदे के लिए कानून बनाती है पर वो जो उल्टा पड़ जाए इस कानून के बनाने में सरकार को भी यह घ्याना आगया और वो डूंड के उनको सही जो जिसके जानकार है उसमें मेरा एक सर्जेशन है कि जैसे मेरे को 60-60 साल हो गए जिन लोगों को इस लाइन में जुड़े हुए 50 साल है उनकी एक कमेटी या उन 10 लोगों को पहले कोई भी कानून या कोई भी चीज या कोई भी चेक पोस्ट ख में जो अच्छा हो वो सरकार को लागू करना चाहिए नए कि कोई भी चीज थोपनी चाहिए थोपने में कितना नुकसान हुआ वो इसका सर्वे कर ले और सर्वे करके वियापारी कितना नुकसान हुआ कितने दिन काम बंद रहा कितने दिन लोगों के दिमागों में क्या फ जो भी ये कहेगा इसका क्या रखता है तो जो मेरा अनुभावर में उनको शेयर करूँगा और इसमें मैंने एक चित्थी मोदी जी को लिखी है जो मैंने उन तक भेजिया और मैं अभी मीडिया में भी वो चित्थी दिये तो उस चित्थी का वो पढ़के और सरकार उस पे अ वाड़ जो हिंगे प्ता है एन्बिस्टन नेउस्केले वाडिसे सरफ पाटिल कीरिपोड